हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारी यूटुब चैनल एम जिकलेक्स जीडो सेवन में तो दोस्तों आपको पता है यह छोटे-छोटे जितने भी दिखने है ना बहुत छोटे-छोटे यह साथे मिर्ची के पोरे हैं दोस्तों और आपको दिखी रहोगा है यहां पर मिर्ची आना स्टार्ट हो चुकी है आप देख सकते हो यहां पर यह फ्लावर्स खिलेगा अभी और जो मैंने सुबा वीडियो ला ली थी वह फ्लावर्स खिला नहीं था जो अभी पहले दिखा है वैसा था पर आप यहां देखो कितना सुन्दर लगगा है देखने में बह बहुत चोटे चोटे पोड़े लेकिन मिर्ची है आचुगी है बहुत खुशी हो यह देखने एक अब देख सकते हो वाकि मैरीगोल के सारे पोड़े सुख चुके आप देख रहे हो सारे अटा कौने में पड़े हैं यहां पर यह सदावारे बारिश आदी है बहुत तरमाटर के पहो देने यहां पर देखो यह प्याज भी उग दिये एक लगाईती दोस्तों चार बाच हो चुकी है अभी और बड़ी होंगी और ज्यादा होंगी कि यहां पर मिर्ची का पहोड़ा लगा है आकी अंदर और भी पहोड़ा लगने आपको दिखाता रहता हूं मै यहां पर एक और खिल रहा है यह चार और यह पांच अभी और देखो कलिया कितनी आ रही है एक दो एक यहार यह तीन और भी आ रही है अभी मैंने नोटिस कर रहा था बीना वीडियो मनाए जब मैं देख रहा था यहां भी जो रही है और एक और आரिये नीचे वो भी रही और यहां पर आरी है तो धन्यवार दोस्तों पूरा वीडियो देखना कमेंट करके जरूब बताना और मिर्ची का पोड़ा कैसा लगा आपको जिसमें छोटे पिर्ची के छोटे छोटे पोड़े देखो इतनी हाइट है पोड़ेगी और अभी से मिर्ची आना स्टार्ट हो चुके देखो इसमें या भी अच्छा लगरा होगा आप लोग चत पे बैठेखो यहां पर देखो यह भी खिल चुका है बहुत प्याना लगथा देखो यहां अन्दर अपने हपसणों कर लेगा आगर आइसा ऐसा लगथा जनगली पोड़ो एक ही पथर चटा का पौद अग्लगता देखने में और यहां देखो यहां पी भी पौधा किल रहा है बहुत सुन्दर लगता है यह भी आर्टिफिशल पौधा यह रेको गुडल का पौधा है यह देखो आपको पत्तों पे बूंदे के निशान दिग गए पानी के छीटे पड़ रहे हैं क्योंकि बारिश आ चुकी है तो पौ पौधा कैसा लगा कमेंट करके जरुद बताएं और सब्सक्राइब करने चैनल को और अपडेट्स आपको मिलती रहेगी मिर्ची के पौधे में जैसी मिर्ची आजएगी देखो दूर से दिखता है वाइट कलर का फ्लावर खिल्ची में तो धन्यवाद दोस्तों चैनल को स होते तोड़ें उनको भी अटा दूंआ धन्यवाद पूरा वीडियो देखें